दोस्तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम किस तरह से एक फ्रैक्शन को दूसरे फ्रैक्शन से डिवाइट कर सकते हैं वो भी सिर्फ तीन स्टेप्स में दोस्तो सौगत है आपका हमारे इस यूटूब चैनल पे आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे दर्खास करना चाहूँगा हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजे दोस्तो जब भी आप कोई फ्रैक्शनल नंबर के बीच डिवाइडेशन का साइन देखते हैं तो आपको दिक्कत तो आती होगी तो ऐसे ही प्रॉब्लेम्स को हम स्रिफ तीन स्टेप में डिवाइड करेंगे यहाँ पर पहली स्टेप होगी कीप फिर चेंज और फिर फिलिप तो इनी तीन स्टेप में हम फ्रैक्शन को डिवाइड करेंगे वो भी बड़ी आसानी से तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को इन दो प्रॉब्लेम्स में से पहला जो प्रॉब्लेम है उसमें हम फ्रैक्शनल नंबर को फ्रैक्शनल नंबर से डिवाइड करेंगे और दूसरा जो प्रॉब्लेम है उसमें हम होल नंबर को डिवाइड करेंगे एक फ्रैक्शनल नंबर से दोस्तो सबसे पहले जो हमारा problem है उसमें हम 8 divided by 6 को divide करेंगे 2 divided by 5 से तो दोस्तो सबसे पहले हम keep, change और flip ये जो हमारी 3 step है उनको अच्छे से हम समझ लेंगे इनी steps को follow करके हमें हमारा problem solve करना है तो देखिए ये जो पहला जो fractional number है जो की left side में है उसे हमें जैसा का वैसा लिखना है और हमें उसे keep करना है इसके बाद देखिए dividation का sign है जिसे हमें change करना है वो भी multiplication sign से इसके बाद जो right side में number है उस number को हमें flip करना है एने उसे हमें inverse करना है अब दोस्तो देखे इस divination के problem को हमने multiplication के problem में convert कर लिया है जिसे solve करना बहुत ही आसान है दोस्तो अब इस problem को हम बड़े ही आसानी से solve कर सकते है multiplication से लेकिन इससे पहले हमें जो कुछ भी कट सकता है उसे काट लेना चीए दोस्तो याँ पे देखिए 5 के नीचे 2 है तो उपर 8 है तो हम इसे काट सकते है 2 1s are 2 और उपर 2 4s are 8 इसी तरह से हम 4 और 6 को भी cancel out करेंगे 2 2s are 4 होते है और 2 3s are 6 होते है इसे solve करने के बाद हमें मिलेगे 2 by 3 into 5 by 1 अब देखिए ये problem बहुत ही आसान हो गया numerator में और जो denominator में नंबर से उनको भी हम multiply कर लेंगे और फिर उसे calculate कर देंगे 2 into 5 का multiplication होता है 10 और नीचे 3 into 1 का multiplication होता है 3 तो कुछ इस तरह से हमें 10 by 3 ये answer मिला है इस problem का जो कि एक correct answer है दोस्तो इसके बाद हम देखेंगे next problem दोस्तो इसके बाद जो हमारा problem है वो है 12 divided by 4 by 3 12 ये जो number है एक whole number है इसे हमें divide करना है एक fractional number से तो चलिए देखते हैं हम किस तरह से करते हैं इसे तो सबसे पहले हमें 12 इस number को convert करना है एक fractional number में हमें पता होना चाहिए कि हम किसी भी number को 1 से divide कर देंगे तो वो number fractional number में convert हो जाएगा for example हम 7 को 1 से divide कर देंगे तो एक fractional number हो जाएगा 7 by 1 तो बिल्कुल इसी तरह से हमें 12 को convert करना है एक fractional number में तो अब मैं इस example को clear कर देता हूँ अब देखिए 12 को हम 1 से divide करेंगे तो एक fractional number में convert हो गया अब इसे हम divide कर देंगे 4 by 3 इस fractional number से अब देखिए दोस्तो हमारा जो problem है वो fraction divided by fraction इस form में convert हो गया तो इसे हम 3 step में divide कर लेंगे जिस तरह पहले problem को किया था 12 by 1 को हम as it is लिख लेंगे यहने हम उसे keep करेंगे और इस divination के sign को change कर देंगे multiplication के sign में और 4 by 3 को हम flip कर देंगे यहने उसको inverse कर देंगे 4 by 3 को inverse करके हमें 3 by 4 मिला है देखिए अब यह problem simple multiplication के form में convert हो गया है लेकिन इसे solve करने से पहले हम देख लेंगे कि denominator और numerator में से कुछ कट सकता है या नहीं तो देखिए 4 1 जा 4 होता है और 4 3 जा 12 होता है अब इस step को कुछ numbers काटने के बाद हमें मिला है 3 by 1 into 3 by 1 अब यह simple सा problem है जिसे कोई भी solve कर सकता है numerator में हम लिख सकते है 3 into 3 और denominator में हम लिख सकते है 1 into 1 3 into 3 हो गया 9 और नीचे 1 into 1 एने 1 और 9 by 1 का ही मतलब होता है 9 तो दोस्तो इस तरह से हमें 12 divided by 4 by 3 का answer 9 मिला है जो कि एक right answer है तो दोस्तो कुछ इस तरह से हम fractional number को fractional number से या whole number को fractional number से divide कर सकते हैं तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही शुक्रिया दोस्तो इस वीडियो को आन तक देखने के लिए ऐस के लिए दोस्तो आज के से लिए धीडियो के लिए लिए